जी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? लो भाई, मनीष कश्यप, पत्रकार मनीष कश्यप अब वापस आ रहा है। अब क्या कहेंगे आप? हार गए ना? जहां आप सोच रहे थे कि NSA मामले पर अब मनीष कश्यप कभी छूट नहीं पाएंगे, इनके साथ ऐसा ही होना चाहिए। एक तरफ मनीष कश्यप कह रहे थे कि न्यायालय पे मुझे भरोसा है, कौन जीता कौन हारा। NSA जैसा जो मामला मनीष कश्यप पर लगा है वो क्यों लगा था, याद है क्या आपको? दिलाता हूं याद। वो इसलिए लगा था क्योंकि वो बिहार वासियों को कहीं ना कहीं बचाने हेतु तमिलनाडु में हो रहे घटना को इस तरीके से प्रस्तुत किया, कहीं ना कहीं बिहार वासियों के लेकर के बिहार सरकार को लपेटे थे, इस वजह से उनको बुरा लग गया। किनको बुरा लगा? उनको, जिनका बयान अभी आप सुन रहे होंगे और मजे ले रहे होंगे, कहीं ना कहीं एकदम खूब ठहकारा लगा रहे होंगे। हंसने की बात है क्योंकि मजाकिया किस्म के लोग, मतलब इतनी जितना कि कहीं ना कहीं समझे कपिल शर्मा अपने शो में मजाकिया शब्द का इस्तेमाल नहीं करते हैं, उतना अब तो संसद में होने लग गया है। लेकिन यकीन के साथ कह सकता हूं कि ये व्यक्ति मनीष कश्यप वो नाम है जो कॉमेडी नहीं करता है, इस तरह का बयान नहीं देता है, और चाहे दिन भर बोल ले, जिंदगी भर बोल ले, आप उनसे बुलवा लीजिए, ऐसे बेतुके बयान नहीं दे सकता है, क्योंकि वो नशा नहीं करते हैं, वो नशा के खिलाफ है, वो सच में नशा के खिलाफ है, वो सच में नशा नहीं करते, वो भांग खा के नहीं बोलते। वो व्यक्ति जिनका शब्द पे पकड़ होता है, जिन्हें पता होता है कि एक्चुअल में मुझे बोलना क्या है, क्योंकि बोलना तो कहीं ना कहीं समझिए कि दो साल के बच्चे भी सीख जाते हैं, लेकिन कब और कहाँ क्या बोलना है ये सीखने में पूरी जिंदगी लग जाती है। ये छोटी सी बात हमारे बिहार के मुखिया को शायद पता नहीं थी, इसी वजह से शायद इतनी बड़ी ज्ञान दे डाली। और यहां तक नहीं, चचा की गलती तो चचा की गलती भाई, यानी बड़े मियां तो बड़े मियां, छोटे मियां भी सुभान अल्लाह। यानी छोटे मियां कह रहे हैं कि वो तो सिर्फ ज्ञान की बातें थी, एजुकेशन की बातें थी। तो क्या ज्ञान की बातें हैं? मंदिर में दे डालें, मस्जिद में दे, दे डालें, चर्च में बुलवा दें, ऐलान करवा दें, हैं? मंदिर में आप वो ज्ञान बांटेंगे जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है, चर्च में जाकर के आप वो ज्ञान बांटेंगे, मस्जिद में जाकर के ज्ञान ज्ञान बांटेंगे। एक स्थान होता है, पवित्र स्थान पर आप शब्दों का मर्यादा रखना आपकी जिम्मेवारी है। कहीं ना कहीं हम लोग तो एक औहदे हैं, एक समझ लीजिए कि पिलर हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पूरा मकान, पूरी मुखिया और पूरा समझिए शासन आपके अंडर है, तो आपको कितना ध्यान रखना चाहिए था, और आप इस तरीके से फिसले। बोलिए, सबका एक जगह होता है। आप ये नहीं कह सकते हैं कि हाँ ज्ञान की बातें हैं तो समझ लीजिए कि शिव चर्चा के बीच में थोड़ी सा महिलाएं बहुत पहुंचती है ना, वहाँ पे, वहाँ पे दिलवा दें, नहीं दिला सकते हैं आप।
इन छोटी छोटी चीज़ को जब आप नहीं समझेंगे तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से देश का नाम दुनिया में आपने है सो शर्मसार किया है, ऐसे ही करेंगे। लेकिन यकीन के साथ मैं कह सकता हूं, आप हेटर्स होंगे इनके, मनीष कश्यप के, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मेरी बात भी आपको अच्छा नहीं लग रहा होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप इस वीडियो को लाइक करें अन्यथा नहीं करें, आप मैं भूखा नहीं हूं आपके एक लाइक का या फिर अच्छे कमेंट का, लेकिन जो बात सही है वो सही है। अगर ना पता चले कि मनीष कश्यप क्या है तो बस एक दिन निकल के आइए ना किसी की समस्या देखने, आइए ग्राउंड पे, जब कहीं घटना होता है ना वहां चल के देखिए, चल के जाने में दूरी से फट जाएगी, वहां तक पहुंचने में खर्चा से हट जाएंगे आप, और कहीं ना कहीं वहां पहुंच के आपकी बोलती बंद हो जाएगी। यानी जहां से लोगों की बोलती बंद हो जाती है, जहां कहिए कि लोग हार जाते हैं, डर जाते हैं, वहां हिम्मत बन के कोई आता है तो वो पत्रकार आता है, और वहां कहीं ना कहीं न्याय दिलाने का और आवाज़ उठाने का काम करता है तो वो पत्रकार करता है। और वो पत्रकार, पत्रकारों में सबसे अच्छा पत्रकार मनीष कश्यप पत्रकार है, इस बात को मैं समझता हूं। अगर मैं दिन दुगनी रात चौगनी मेहनत भी करना चाहूँ ना तो उनके जैसा नहीं बन सकता हूं, नहीं बन सकता हूं, नहीं बन सकता हूं, मैं बात जानता हूं, लेकिन फिर भी नहीं बन सकता हूं अलग बात है, लेकिन प्रयास ना करूं ये तो गलत बात है ना साहब।